पूरे देश में ड्राई रन की शुरुआत हो गई है। डॉक्टर हर्षवर्धन को आप देख सकते हैं जीटीबी हॉस्पिटल की डैम बिल्डिंग में पहुंचे हैं, जहां पर 3 कमरों को स्पेशल वार्ड में तब्दील किया गया है, जहां पे ड्राई रन चल रहा है। अगर यहां जीटीबी हॉस्पिटल की बात करें, कुल मिलाकर 2700 जो हेल्थ वर्कर हैं उन्होंने अपनी तरीके से रजिस्ट्रेशन कराया है कोविन के तहत, जिनमें से 25 का रजिस्ट्रेशन के बाद यहाँ पर ड्राई रन किया जा रहा है, वैक्सीनेशन का ट्रायल किया जा रहा है। तो निश्चित तौर से एक महत्वपूर्ण कदम है। हर्षवर्धन खुद देख रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग किस तरीके से ज़रूरी है। डॉक्टर कालरा, राजेश कालरा के अंतर्गत ये पूरा ड्राई रन किया जा रहा है। डॉक्टर रोतेला भी साथ में है जो डायरेक्टर हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग की बात समझाते हुए देश के स्वास्थ्य मंत्री आपको अपनी टीवी स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। जहाँ पर अभी गए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, ये है वेटिंग एरिया। जब कोविन के तहत पहुंचेंगे तो यहाँ पर वेटिंग एरिया को देखेंगे और वेटिंग एरिया में ही सबसे पहले वेट करना होगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन काउंटर पहुंचेंगे। तो रजिस्ट्रेशन काउंटर की बात करें तो यहाँ वेटिंग एरिया में तकरीबन 15 से 20 मिनट का वक्त लगता है जब भी वैक्सीनेशन का काम शुरू होगा। वेटिंग एरिया के बाद जैसे ही आपके कोविन एप्लीकेशन पे क्लिक होगा आपको अंदर जाना होगा और उसमें भी जो सोशल डिस्टेंसिंग के पदचिन्ह नजर आ रहे हैं उसी तरीके से आपको करना होगा। तो ड्राई रन बेहद महत्वपूर्ण है। यहाँ पर कंप्यूटर के ज़रिए रजिस्ट्रेशन होगा और कोविन एप्लीकेशन का ही इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो कोविन है और कोविन एप्लीकेशन पे ही ड्राई रन की शुरुआत हो रही है। ठीक चल रहा है क्या? एप्लीकेशन ठीक से काम कर रही है?
अच्छा।
एप्लीकेशन ठीक से काम कर रही है?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो एप्लीकेशन ठीक से काम कर रही है, यही कोविन एप्लीकेशन है। इसके आगे की आपको हालत दिखाते हैं। यहाँ पर आपकी वैक्सीनेट किया जाएगा और आप देख सकते हैं जो ड्राई रन के तहत वैक्सीनेट किया जा रहा है। इसे प्लेसिबो कहते हैं। जो तकनीकी भाषा है, तकनीकी भाषा में जब भी Vaccine का ड्राई रन होता है तो उसे प्लेसिबो कहते हैं और प्लेसिबो लगाया जाता है। प्लेसिबो का मतलब है जो देखने में Vaccine लगेगी लेकिन असली नहीं होगी। तो ये प्लेसिबो है। प्लेसिबो के तहत यहाँ पे जो 2700 हेल्थ वर्कर हैं उनमें से 25 को इस तरीके के इंजेक्शन दिए जा रहे हैं।
यहाँ पर आपको स्वेलिंग हो सकती है तो घबराना नहीं है, कोल्ड फर्मेंटेशन कर लीजिएगा, फीवर हो रहा है तो पैरासीटामोल ले लीजिएगा। एंड अब आपको आधा घंटा ऑब्जर्वेशन रूम में बैठना है, आपको वहाँ पे ऑब्जर्व करना है।
बिल्कुल यही प्रोटोकॉल है कि आधे घंटे तक आपको बाहर रखना होगा और बाहर रखने के बाद आपका देखा जाएगा कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसी तरीके से वैक्सीनेट किया जाता है और वैक्सीनेट करने के बाद आपके पैरामीटर्स को जांचा जाएगा।
तो बेंगलुरु में Vaccine का DRY Run चल रहा है, वहां कैसी तैयारियां हैं, आइए आपको दिखाते हैं।
हम इस समय मौजूद है बेंगलुरु के कमाक्षी पालिया इलाके के प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर और यहाँ पर जो है DRY Run शुरू हो चुका है। सबसे पहले आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन काउंटर है। यहाँ पर जो लोग यहाँ पर DRY Run के लिए आ रहे हैं उन्हें एक मैसेज भेजा गया है मोबाइल पे और आप देख सकते हैं यहाँ पर उस मैसेज को चेक किया जा रहा है, वेरीफाई किया जा रहा है और वेरिफिकेशन के बाद ही जो है अंदर जाने की इजाज़त दी जाती है। तो मैं दिखाऊंगा आपको कि अंदर किस तरह के इंतजामात किए गए हैं। अंदर जो है 3 रूम बनाए गए हैं और उसमें से पहला रूम जो है वेटिंग रूम है, यानी जब रजिस्ट्रेशन के बाद लोग अंदर आएंगे तो उन्हें पहले इस रूम में, यहाँ वेटिंग रूम में रखा जाएगा। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 4 से 5 लोग ही जो है एक साथ यहाँ पर रह सकते हैं। वेटिंग रूम से फिर सीधे एक एक करके जो है इन लोगों को वैक्सीनेशन रूम बुलाया जाएगा। मैं आपको वैक्सीनेशन रूम की तस्वीरें भी दिखाऊंगा यहाँ पर कि किस तरह से या फिर Vaccine यहाँ पर किए जाएंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है वैक्सीनेशन रूम है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है डॉक्टर साहब भी हैं और साथ ही साथ यहाँ पर भी वेरिफिकेशन होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रीज़र रखे गए हैं, इसी में जो है Vaccine रखा जाएगा। और वैक्सीनेशन ख़त्म होने के बाद जब यहाँ Vaccine ख़त्म होगा तो फिर जो है इन्हें जो लोग यहाँ पर Vaccine करके निकलेंगे उन्हें सीधे ऑब्जर्वेशन रूम में रखा जाएगा। आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ पर ऑब्जर्वेशन रूम है और यहाँ पर करीब आधा आधा घंटा जो है इन लोगों को रखा जाएगा। आप देख सकते हैं किस तरह के अरेंजमेंट्स किए गए हैं यहाँ पर और इन्हें साथ ही साथ बताया भी जा रहा है कि आप चेक करो कि आपकी तबीयत ठीक है या नहीं, और एक नर्स भी यहाँ पर रहेगी लगातार जो इनके संपर्क में रहेगी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूरा ये जो वैक्सीनेशन प्रोसेस है, प्रक्रिया है, इसको अंजाम दिया जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट मुनीश के साथ यासिर मुश्ताक, न्यूज़ नेशन, बेंगलुरु।
तो दिल्ली और बेंगलुरु के बाद आपको अब जयपुर से रिपोर्ट दिखाते हैं, वहां किस तरह की तैयारियां हैं DRY Run की।
आज हिंदुस्तान में DRY Run किया जा रहा है, उसी कड़ी में जयपुर के 4 स्थानों पर DRY Run है और हम एक सेंटर पर मौजूद हैं। तैयारियों को आप दिखा देते हैं कि पहले जो तमाम 25 लोग बुलाए गए हैं वो आएंगे, उनके लिए गोला बनाए गए हैं, यानी कि उनको सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पालना कराई जाएगी। इसके साथ ही ये एग्जिट पॉइंट रहेगा, जैसा कि आप देख रहे हैं तस्वीरों में लिखा भी है ऊपर, कोविड-19 टीकाकरण केंद्र जेके लोन अस्पताल प्रवेश द्वार, यानी कि यहाँ से जो 25 जिनको आज टीकाकरण होना है वो एंट्री करेंगे। और इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ये वैक्सीनेशन सेंटर है, यहाँ पर Vaccine लगाई जाएगी और इसको 3 रूम यहाँ बनाए गए हैं। सबसे पहले आप तापमान नापेंगे, जो भी आएगा उसका तापमान नापेंगे आप, ठीक है। क्या करेंगे आप?
मैं उनका तापमान नापूंगा, नाम पूछूंगा, उसके बाद में सैनिटाइज करवा के फिर अंदर।
इसके बाद जाएंगे, ठीक है।
जी।
देखिए हमारे साथ कुछ मैम जुड़ गई हैं। ये है रजिस्ट्रेशन, यानी कि यहाँ सबसे पहले जो जिनका टीकाकरण उनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा और पूरा स्टाफ यहाँ बैठा है क्योंकि हर जगह 25 5-5 लोगों की टीम बनाई गई है। मैम, यहाँ क्या होगा, जो जिनका आज ड्राई रन होगा, टीकाकरण होगा, यहाँ की क्या प्रक्रिया होगी?
यहाँ पे वेरिफिकेशन हो रहा है, जो भी कैंडिडेट वैक्सीनेशन लिस्ट में है, हमारे ऐप पे उनका नाम है, तो उनको अपने आईडी दिखाना है। ऐप के थ्रू उनका वेरिफिकेशन करेंगे कि जो पर्सन है वो राइट पर्सन तो है ना, उनकी फ़ोटो मैच करेंगे, उनका पैन कार्ड जो भी आईडी वो लेकर आए हैं उनसे हम चेक करेंगे कि बिल्कुल पर्टिकुलर वही बंदा है जो ऐप पे है, और उसके बाद उनका वेरिफिकेशन होकर, हाँ जी, एक हो चुके हैं, एक वैक्सीनेटर हो चुके हैं।
कोई आए हैं सेंटर पर? ये टीकाकरण का कक्ष है,
मैं OTP देख के उनको बिठाऊंगी पहले, फिर उनसे पूछूंगी उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। जब वो यस करेंगे तो मैं उनको समझाऊंगी कि आपको कौन सी Vaccine लगाई जा रही है और इस Vaccine से क्या होने वाला है, इस Vaccine को लगाने से कौन सी बीमारी कवर होएगी और ये नेक्स्ट Vaccine आपको कितने दिन बाद लगेगी, वो आपके पास मोबाइल में मैसेज आ जाएगा। और उसके बाद अगर इसको लगाने से आपको कोई तकलीफ़ होती है, हल्का बुखार है, खांसी है, जुकाम है या कोई चक्कर से आते हैं, तो सामने वाले रूम में अभी हम शिफ्ट कर देंगे 30 मिनट के लिए ऑब्जर्वेशन में। अगर उसके बाद भी उनको कोई दिक्कत होती है तो वो नियर उनके जो भी ANM, आशा वर्कर जो भी हैं उनसे कांटेक्ट में रहेंगे।
ये ड्राई रन पहला चरण है जो हमारी इस निर्णायक जंग में ये बताएगा कि राजस्थान कितना तैयार है वैक्सीनेशन के लिए। वीडियो जर्नलिस्ट राजीव चौधरी के साथ लाल सिंह फौजदार, न्यूज नेशन, जयपुर।